दोस्तों, बहुत सारे लोग अपने मोबाइल में Google Map की मदद से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं। वो किसी को रास्ता नहीं पूछते हैं और उसके बाद वो अपने मोबाइल में Google Map ओपन करके लोकेशन सर्च करके उस लोकेशन तक बिना किसी को पूछे चले जाते हैं। तो कैसे वो अपने मोबाइल से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं, आज के इस video में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से Google Map एप्लीकेशन की मदद से किस तरीके से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकते हैं। मैं आपको इस video में बताऊंगा कि कैसे हमें उस लोकेशन को सर्च करना है जिस लोकेशन पर आप जाना चाहते हो, और उसके बाद उस लोकेशन पर कैसे हमें जाना है, किस तरीके से हमें गाइड करेगा Google Map और हम कैसे उसको फॉलो करके उस स्थान पर जाएंगे। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। उससे पहले एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप ऐसे ही video देखना चाहते हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में गूगल नाम की जितनी भी एप्लीकेशन होती है वो सभी एक साथ होती हैं, उसमें ही एक एप्लीकेशन होती है Google Map. और ये जो एप्लीकेशन है ये सभी के मोबाइल में पहले से इंस्टॉल ही होती है। तो आपको इसको ओपन करना है, ढूंढ लेना और फिर उसके बाद ओपन कर लेना, ठीक है। ओपन करने के बाद ये ऐसे कुछ आपके सामने आएगी। आप दोनों उंगली से जैसे फ़ोटो जूम करते हो वैसे ही जूम कर सकते हो, इसको एक स्थान से दूसरे स्थान पे ऐसे ले ले जा सकते हो इस तरीके से। तो ये सारी चीज़ें आप ऐसे कर सकते हो, ये चीज़ें समझ लीजिए। आप सभी से एक चीज़ कहूँगा कि जब भी आप Google Map इस्तेमाल करें आप अपनी लोकेशन हमेशा चालू रखें। ऊपर यहाँ पे जो लोकेशन होती है ये वाली, ये हमेशा चालू रखें आप, ताकि आप सटीक सही चीज़ें जान पाएँ। तो मैंने लोकेशन चालू कर दी है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक और ऑप्शन है जो कि हमें कंपास है, हमें दिशा है, वो हमें गाइड करता है। तो आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। ऐसे क्लिक करोगे तो वो आपका जो भी जिस तरीके से आप लोकेशन में खड़े होंगे उस तरीके से ये दिखाना शुरू कर देगा। उसके बाद अब दो चीज़ें हैं, अगर आप जैसे लोकेशन सर्च करना चाहते हैं किसी भी स्थान की कि कैसे हम उस लोकेशन को सर्च करें, तो बहुत सारी लोकेशन तो आपके आसपास हो सकती है। तो उसके लिए सबसे पहले तो यह देखो, अगर आपको पता है कि वो लोकेशन कहाँ पे है, जैसे कि मैं यहाँ से अगर इस तरीके से जूम करता इस तरफ चलूँ तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे ये देखो चीज़ें बता रही हैं कहीं ना कहीं ये चीज़ें। तो मैं ऐसा हूँ तो देखो यहाँ पे इस तरीके से जूम कर सकता हूँ। अब बहुत सारी लोकेशन मुझे दिखाई दे रही है। अब जैसे नागणेशी माता मंदिर है तो मैं अगर इसके ऊपर इस तरीके से क्लिक कर देता हूँ तो ये लोकेशन सेलेक्ट हो गई। और एक ये जो ईजी स्टेप है लोकेशन सर चेक करने का वो ये वाला है। लेकिन जो दूसरा स्टेप है वो मैं आपको बताता हूँ। अब ये तो हो गया, और दूसरा स्टेप कैसे रहेगा, तो यहाँ से वापस हम अपनी जो लोकेशन है वहाँ पर आते हैं। अपनी लोकेशन पर अगर आप कहीं पर भी हो, अपनी लोकेशन पर वापस आना चाहते हो कि मैं कहाँ पर हूँ Google Map में, तो आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ये वाला, ठीक है, लोकेशन का। इसके ऊपर एक बार क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली आप अपनी लोकेशन पर पहुंच जाएंगे। जूम करके भी आप देख सकते हो कि आप अपनी लोकेशन पे किस स्थान पर हैं। उसके बाद अब मैं आपको बताता हूँ कि आप सर्च के माध्यम से, यहाँ से सर्च देखो, यहाँ से खोज के माध्यम से आप कैसे कर सकते हो। तो उसके लिए आपको अगर किसी ने एड्रेस दिया है, जैसे कि मैं यहाँ पे देख लेता हूँ नागणा, ठीक है, नागणेशी माता मंदिर, यही देख लेते हैं वापस हम। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने बहुत सारी लोकेशन में सर्च करता रहता हूँ इधर उधर, जहाँ कहीं पर भी जाता हूँ मैं Google Map का इस्तेमाल करता हूँ और एक तरीके से Google Map को मैं अच्छी तरीके से जान चुका हूँ कि इसको कैसे इस्तेमाल करना है। यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे अगर आप इंग्लिश हिंदी जो भी लैंग्वेज आप लिखना चाहें लिखिए, ठीक है। तो जैसे ही आप सर्च करेंगे, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा नागणेशी माता मंदिर, तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे मेरे पास ऑप्शन आ चुके हैं। अब आप कैसे पता करेंगे कि आपकी लोकेशन वही है, जो कि एक ही नाम से मैंने पहले भी बताया बहुत सारी लोकेशन हो सकती है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे देखो बहुत सारी लोकेशन दिखाई दे रही है। आपको ये जानना है कि जो चीज़ है वो रियल कौन सी हो सकती है। यहाँ पे देखने पर पता चल जाएगा कि वो चीज़ कितने किलोमीटर हमसे दूर है। जैसे कि अगर यहाँ से मैं अपनी स्थान से बताऊँ तो नागाना मेरे यहाँ से बारह किलोमीटर सिर्फ दूर है, तो मैं नागणेशी माता मंदिर सबसे ऊपर वाले पे क्लिक कर सकता हूँ। लेकिन यहाँ पे कुछ और चीज़ें भी देखें, नाग नागणेशी माता मंदिर बोरटा, नागणेशी माता मंदिर यहाँ पे भाद्राजून। तो आपको ये चीज़ें कैसे अब पता करनी है कि जो मैं जहाँ पर जाना चाहता हूँ वो लोकेशन कौन सी है। तो इसके देखो नागणेशी माता मंदिर, इसके जस्ट नीचे लिखा हुआ है नागाना राजस्थान, और नीचे वाले के देखेंगे नागणेशी माता मंदिर डेरिया राजस्थान। अब ये नीचे जो है ना ये गांव का नाम है उसका, जिस लोकेशन का है। जैसे यहाँ पे ये चीज़ है तो सभी के नीचे जैसे भाद्राजून लिखा हुआ है, लूणी मार्ग धुंधाड़ा है, और यहाँ पे जेठुंतरी है, बोरता है, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो। नीचे गांव का नाम भी लिखा हुआ है, ऊपर नाम सेम है लेकिन नीचे गांव का नाम है। अब मुझे तो पता है कि नागणेशी माता मंदिर नागाना में है, तो मैं सबसे ऊपर वाली पे क्लिक कर दूंगा इस तरीके से। तो अब ये वाला मेरे ओपन हो जाएगा। अब भी आपको अगर कंफर्म करना है कि क्या रियल में यही है या फिर कोई दूसरा तो नहीं है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ये इस तरीके से स्लाइड ऊपर करेंगे तो बहुत सारे फोटो आएंगे, तब आपको पता चल जाएगा कि यहाँ यही मंदिर है, मुझे वहीं पर जाना है। या फिर आप कहीं पर भी और जगह जाना चाहते हो जैसे किसी दुकान पर, तो वो भी आप ऐसे डाल सकते हो, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक चीज़ और मैंने आपको बताई नहीं है, जैसे यहाँ पे नागणेशी माता ये सर्च कर लेते हैं, एक मिनट में इसको थोड़ा कट कर लेता हूँ। तो ये आ गया नागणेशी माता मंदिर। अब आप एक चीज़ और कर सकते हैं, पीछे नागाना डाल देना है। आप जैसे मैं ये एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, आप जिस भी स्थान पर जाना चाहते हो तो वो डाल देना है। जैसे मैं यहाँ पे देखो नागणेशी माता मंदिर नागाना, ये तो मैं मतलब मैंने आपको बता दिया। अब मैं अगर चाहता हूँ कि जोधपुर में एक कोई नागणेशी माता मंदिर, तो मैं यहाँ पे पीछे जोधपुर लिख दूंगा, ठीक है। चलो मैंने जोधपुर लिख दिया है। तो अब यहाँ पर जोधपुर में जितने भी है वो सारे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। अब आप उनमें से किसी को भी क्लिक करके उस स्थान पर जा सकते हैं। तो ये इजी स्टेप रहेगा। अब मैं चलिए ये मैंने सर्च कर लिया है, नागणेशी माता मंदिर आ चुका है। अब मुझे इस लोकेशन पर कैसे जाना है, मुझे कैसे ये Google Map रास्ता बताएगा, वो मैं आपको अब समझाता हूँ।
तो अब मैंने आपको बता दिया है कि लोकेशन आप कैसे सर्च कर सकते हैं और वो भी एकदम सटीक, क्योंकि आपको जिस लोकेशन पर जाना है वही लोकेशन सर्च करनी पड़ेगी। इंटरनेट पर तो मैंने पहले भी बताया, हज़ारों लाखों की संख्या में एक ही नाम से लोकेशन बनी हुई होती है, तो कहीं हम दूसरी लोकेशन पर ना चला जाए। तो ये चीज़ बता दी। अब मैं आपको बताता हूँ कि हमें इस लोकेशन पर कैसे जाना है, जो अभी हमने सर्च की उसी लोकेशन पर हमें कैसे जाना है, किस तरीके से हमें Google Map गाइड करेगा और हमें किन चीज़ों को फॉलो करना होगा, तब हमें पता चलेगा कि हम सही जा रहे हैं या फिर गलत। ठीक है, तो इन चीज़ों को कैसे देखा जाता है, चलिए अब मैं इस video में आपको बता देता हूँ।
तो उसके लिए ऐसे ही आपको सर्च करना है, ये नागणेची माता मंदिर कंफर्म हो गया कि मेरा यही स्थान है। अब आपको क्या करना है, सबसे नीचे यहाँ पे ऑप्शन है कुछ, एक निर्देश का है, एक शुरू करेगा है, डायरेक्टरी है, सेव है, शेयर है, ये सारी चीज़ें हैं। अब आपको देखो, या तो निर्देश पे क्लिक कीजिए, आप अगर बैठे बैठे रास्ता देखना चाहते हो कि कितने किलोमीटर है वो स्थान, कौन सा रास्ता जाएगा, तो आप निर्देश पे क्लिक कर सकते हो। जैसे मैंने निर्देश पे क्लिक कर दिया, सीधा रास्ता बता रहा है मेरे यहाँ, लेकिन आपके ऐसे बता सकता है, अलग सड़क हो तो फिर दो तीन सड़क का ऑप्शन भी दे सकता है, तो वो भी चीज़ हो सकती है। मैं एक बार प्रैक्टिकल आपको करके दिखाता हूँ जोधपुर का यहाँ से, ताकि आपको पता चले। पाली करते हैं हम, ठीक है, क्योंकि जोधपुर भी सीधा ही है, पाली राजस्थान कर लिया मैंने। तो अब ये पाली की लोकेशन आ गई, मुझे पाली जाना है तो मैं निर्देश पे क्लिक कर दूंगा। तो अब देखिए ये मेरे सामने बहुत सारे रास्ते आ चुके हैं। मेरी जगह से पाली जाने के लिए मुझे बहुत सारे रास्ते मिल रहे हैं, जैसे कि एक ये जोधपुर से होके जाएगा, ठीक है, इधर जोधपुर से बाहर से निकल जाएगा, एक इधर से समदड़ी की साइड से ये जा रहा है, ठीक है, मतलब अलग अलग रास्ते जा रहे हैं। ये जो फीका फीका दिखाई दे रहा है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये इस रास्ते पे आ जाएगा, इस पर क्लिक करूँगा इस पर आ जाएगा, इस पर क्लिक करूँगा इस पर आ जाएगा। अब आपने देख लिया ये सारी चीज़ें, आप मैप को इस तरीके से घुमा भी सकते हैं। तो ये चीज़ हो गई कि इस तरीके से कितना पड़ेगा। जैसे ये वाली जो अभी गहरी ब्लू लाइन दिखाई दे रही है आसमानी कलर की, वो वाला है अभी, और उस पर टोल भी कटेगा हमारा, और एक सौ सत्तर रुपये का टोल कटेगा टोटल, ठीक है, आप देख सकते हो। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये एक सौ तेरह किलोमीटर है। दूसरा रास्ता अगर मैं ये सेलेक्ट करता हूँ तो ये एक सौ दस किलोमीटर रास्ता है, इस रास्ते से जाता हूँ मैं तो, ठीक है, इस पर भी टोल कटेगा। लेकिन इस पर अगर क्लिक करता हूँ तो एक सौ सात किलोमीटर पड़ता है, यानी कि सबसे कम दूरी ये है, प्लस टोल भी नहीं कटेगा। तो मैं इस तरीके से देख के भी जा सकता हूँ। अब मैंने देखो लोकेशन सर्च करनी है, आपको एकदम सही तरीके से बता दिए। अब हम इस पे जाते हैं तो इस तरीके से मैंने कहा वो स्टेप फॉलो कीजिए। उसके बाद नीचे ही आप देखिए दो घंटा और चौंतीस मिनट लगेगा, एक सौ सात किलोमीटर ये रास्ता पड़ेगा आपको। नीचे यहाँ पे शुरू करें या फिर स्टार्ट नाउ पे क्लिक करें, ऐसे लिखा हुआ होगा आपके, तो आपको उस पर क्लिक करना है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ सबसे पहले। तो मैंने जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पर ये उस तरीके कुछ लोडिंग लेके इस तरीके से आ गया है। अब मुझे सबसे पहले ये बोल रहा है कि आप हाईवे को पकड़िए यहाँ से, ठीक है, जो उधर जो जा रहा है यहाँ पे मैं आपको देखा समदड़ी मार्ग, ठीक है, तो समदड़ी मार्ग को पकड़िए। तो ये बता रहा है मुझे, यहाँ पे अगर मैं मौजूदा पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे दिखा रहा है। अब मैं जैसे जैसे जाऊँगा यहाँ पे किलोमीटर भी बताएगा और ये मुझे बताएगा कि किस तरफ जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये तीर का ऑप्शन देखिए, यहाँ से आके इस तरीके से फिर आगे बढ़ना है। जैसे जैसे मैं जाऊँगा ये तीर, ठीक है, जो हमारा ये है वो उसके ऊपर चलता रहेगा। ये जो ये बिंदु आप देख सकते हो, ये इस तरीके से ये चलता रहेगा और पीछे से ये लाइन मिटती जाएगी। और इस तरीके से अगर जाते हैं आप तो आप सही है, तीर जिस तरीके से जैसे सामने तीर है तो उसी तरफ से ये सही होता है, ठीक है। तो ऐसे हमें जाते रहना है और जैसे ही हम कोई गलत रास्ता लेंगे, ये बोल के Google Map हमें बोल के बताएगा कि आप गलत रास्ते पर जा रहे हैं, आपको थोड़ा पीछे जाना है और लेफ्ट जाना है, राइट जाना है, आगे जाना है, जो भी है वो सब कुछ ये Google Map बताता रहेगा। अगर कोई मंदिर भी आएगा तो ये बोलेगा कि राजाराम मंदिर से लेफ्ट लीजिए, राइट लीजिए, ये सारी चीज़ें बोल के आपको बताता रहेगा। तो उस तरीके से आपको उस लोकेशन पर चले जाना है। इजी स्टेप यही है और इसी तरीके से Google Map का इस्तेमाल भी होता है।
तो दोस्तों अब मैंने जो इस video में आपको स्टेप बताए हैं, आप उन्हीं स्टेप को फॉलो करके आप अपनी किसी भी लोकेशन पर, अगर आपका कोई दोस्त है वो आपको बुला रहा है और आपको नहीं पता है उनका एड्रेस कहाँ पे, तो आप Google Map में डाल के उनके एड्रेस पर जा सकते हैं ऐसे ही, ठीक है। और दूसरा, अगर आप किसी भी स्थान पर जाना चाहते हैं तो सर्च कीजिए Google Map में जो मैंने तरीका बताया उस तरीके से, और उसके बाद आप उस लोकेशन पर जाने के लिए दूसरा जो मैंने स्टेप video में बताया उस स्टेप को फॉलो करके जा सकते हो। तो video पसंद आई होगी, अगर थोड़ी सी भी पसंद आई हो, आपको लगता है कि ये video जो थी मेरी वो आपके लिए एक हेल्पफुल साबित हुई है, तो लाइक ज़रूर करना और अपने उन दोस्तों के साथ भी शेयर करना जिनको Google Map में लोकेशन की मदद से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना नहीं आता है। तो चलिए आज के video में इतना ही, मिलेंगे एक इंटरेस्टिंग video के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।